The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, the live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। मंगलौर उपचुनाव पर आज वोटिंग हो रही है और भाजपा कार्यकर्ताओं पर लिब्बरहेड़ी गांव में वोट डालने जा रहे हैं। आप अंदाजा लगा सकते हैं किस तरीके से वोटिंग के बीच भाजपाइयों का ये उत्पात है और उत्पात मचाने की कोशिश भारत भाजपाइयों द्वारा की जा रही है। बूथ पर यह उत्पात मचाया गया है कि किस तरीके से चीजें हो रही हैं। लोगों को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से चीजें हो रही हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या चीजें हो रही हैं। वोटिंग के बीच इस तरीके का उत्पात अपने आप में बताने के लिए काफी है किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के लोग काम करते हैं। भाजपा कार्यकर्ताओं पर लिब्बरहेड़ी गांव में वोट डालने जा रहे हैं। मुस्लिमों को लाठी डंडे से पीटने का आरोप। आप तस्वीर देख सकते हैं। हम आ, तस्वीर वो आ, आपको ब्लड दिखा नहीं सकते, लेकिन वहां पर किस तरीके से मारा गया है, पीटा गया है और कुछ गाइडलाइंस है हमारी और उसके तहत आप ये तस्वीर देख सकते हैं। जो लोग वहां पर निकल रहे हैं वो साफ तौर पर देख सकते हैं किस तरीके से इनके साथ मारपीट की है। मंगलौर उपचुनाव पर आज वोटिंग हो रही है। भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा ये वोटिंग की गई है। वोटिंग का आरोप लगा है। संघी किसी भी हालत में एक मुस्लिम नेता को जीतते हुए नहीं देख सकते हैं, ये लोग भी कह रहे हैं। जितेंद्र द्वारा कहा जा रहा है। उस ये उसी का परिणाम है कि लोकतंत्र में हिंसा नफरत का कोई भी स्थान नहीं है, लेकिन वर्तमान सत्ता राष्ट्र का मतलब वर्तमान जो सत्ता में बैठे लोग हैं वो धृतराष्ट्र बन चुकी है। किस तरीके से वो देख रहे हैं सब कुछ आ, कि उत्पात मचाया जा रहा है, ये चीज़ें होती हुई दिखाई दे रही हैं। अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि आखिरकार हालात क्या कुछ बनते दिखाई दे रहे हैं। तो चीज़ें होती हुई नजर आ रही हैं, वो साफ तौर पर दिखाई देती हैं। मुसलमानों आ, आ, को हमेशा से टारगेट करने की कोशिश है और मंगलौर का उपचुनाव इस बात के लिए साफ तौर पर तस्दीक करता है कि वहां पर किस तरीके के उत्पात मचाने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी के नेताओं द्वारा की गई है। मंगलौर उपचुनाव में अगर इस तरीके से स्थितियां हो रही है, कई लोग घायल हुए हैं। देखिए हिंदुस्तान पे भी खबर आ गई है कि मंगलौर उपचुनाव में मतदान के बीच जमकर हुआ बवाल, चार लोग घायल हुए हैं। मंगलौर विधानसभा सीट पर कांग्रेस के पूर्व विधायक काजी निजामुद्दीन का मुकाबला बीजेपी प्रत्याशी करतार सिंह सहित अन्य प्रत्याशियों से है। वोटिंग को लेकर कड़े सुरक्षा के प्रबंध भी किए गए हैं। बद्रीनाथ और मंगलौर विधानसभा उपचुनाव के लिए 10 जुलाई बुधवार को मतदान शुरू हो गया है। मतदाताओं में वोटिंग को लेकर काफी उत्साह दिखाई दे रहा है। मंगलौर विधानसभा क्षेत्र के लिबार हेड़ी के बूथ नंबर दो में उपचुनाव को लेकर दो पक्षों में किसी बात को लेकर विवाद हो जाता है। विवाद इतना बढ़ जाता है जिससे बवाल शुरू हो जाता है, जिसमें दो लोग गंभीर बताए जा रहे हैं। मौके पर पहुंचे कांग्रेस प्रत्याशी काजी निजामुद्दीन घायलों को अस्पताल पहुंचा रहे हैं। घटनास्थल पर गोली चलने की बात भी हो रही है। हालांकि एसपी देहात स्वप्न किशोर सिंह से गोली चलने की घटना को इनकार किया है। उन्होंने कहा कि विवाद क्यों हुआ इसकी जांच की जा रही है। उन्होंने बताया कि स्थिति बिल्कुल मौके पर सामान्य है। बद्रीनाथ विधानसभा सीट से बीजेपी से राजेंद्र भंडारी का मुकाबला कांग्रेस प्रत्याशी खपत बुटोला सहित अन्य उम्मीदवारों से भी है, जबकि मंगलौर विधानसभा सीट पर कांग्रेस के पूर्व विधायक काजी निजामुद्दीन का मुकाबला बीजेपी प्रत्याशी करतार सिंह और उनके साथ जो और अन्य प्रत्याशियों से है। वोटिंग को लेकर कड़ी सुरक्षा के प्रबंध किए गए हैं। बद्रीनाथ विधानसभा उपचुनाव में पहले एक घंटे में नौ बजे से तक छह दशमलव छह दो प्रतिशत मतदान हो चुका है। मंगलौर में आज छह प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला होने वाला है। विधानसभा उपचुनाव के लिए बुधवार को होने वाले मतदान में कुल एक लाख उन्नीस हजार नौ सौ उनतीस मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर छह प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला करेंगे। इनमें 255 सर्विस मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग करके पहले ही कर लिया है। विधानसभा उपचुनाव के लिए क्षेत्र में चौंसठ मतदान केंद्रों में कुल 132 मतदेय स्थल बनाए गए हैं। इंस्पेक्टर मंगलौर अमरचंद्र शर्मा ने बताया कि विधानसभा क्षेत्र में कुल चौंसठ मतदान केंद्र हैं, इनमें 132 मतदेय स्थल बनाए गए हैं। उन्होंने बताया कि कुल मतदाताओं की संख्या एक लाख उन्नीस हजार नौ सौ तीस है। इनमें पुरुष मतदाताओं की संख्या की अगर बात करें तो पुरुष मतदाता छह हजार तिरसठ हजार दो सतासी और महिला मतदाताओं की संख्या छप्पन हजार छह सौ सोलह है। अन्य मतदाताओं की संख्या छब्बीस है। विधानसभा क्षेत्र में सर्विस मतदाताओं की संख्या दो सौ पचपन है। दिव्यांग मतदाताओं की संख्याओं की बात करें तो यहाँ पर नौ सौ बानबे है, जबकि पचासी वर्ष से अधिक मतदाताओं की संख्या नौ सौ तैंतीस है। उन्होंने बताया कि मतदान केंद्रों पर सुरक्षा व्यवस्था के चाक चौबंद इंतजाम किए गए, फिर भी ऐसे हालात बनते दिखाई दे रहे हैं। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि स्थितियां क्या है। बद्रीनाथ विधानसभा उपचुनाव के लिए गोपेश्वर से जोशीमठ विकासखंड के विविध गांवों और नगर मतदान स्थलों के लिए रवाना हो गई पोलिंग पार्टियां देर शाम चार बजे के बाद जोशीमठ पहुंच पहुंच पाई। दस से अधिक पोलिंग पार्टियां तहसील में रिपोर्टिंग को नहीं पहुंच पाई हैं। सड़क बंद होने के कारण पोलिंग पार्टियों को प्रशासन द्वारा मिलने निर्देश के बाद सेलंग डीजल से सेलंग गांव जंगल और खेतों को पार कर छह किलोमीटर की पगडंडी नापकर जोशीमठ तक पहुंचना पड़ा। जिला निर्वाचन अधिकारी हिमांशु खुराना ने बताया कि मतदान केंद्रों में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की गुंडई बदस्तूर जारी है। तो भारतीय जनता पार्टी की गुंडागर्दी लगातार जारी है, बदस्तूर जारी है। आप साफ तौर पर तस्वीरों में भी दिखाया हमने आपको। ये उत्तराखंड में मंगलौर सीट पर अभी जो अपडेट है वो चौवालीस दशमलव एक शून्य फीसदी वोटिंग हो चुकी है। बद्रीनाथ सीट पर चौंतीस दशमलव पाँच शून्य फीसदी मतदान हुआ है। लेकिन सवाल बहुत बड़े हैं कि आखिरकार मंगलौर सीट पर इस तरीके की हरकत क्यों की गई है। फायर फायरिंग प्रकरण में जिला प्रशासन हरिद्वार का बयान भी सामने आ गया। देखिए अपडेट हम आपको बता रहे हैं। उत्तराखंड की दो विधानसभा सीटों पर मतदान हो रहा है, उपचुनाव हो रहे हैं। मंगलौर सीट पर बसपा विधायक के निधन के बाद यह सीट खाली हो गई थी, जबकि बद्रीनाथ सीट पर लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस का विधायक भाजपा में शामिल हो गए थे, इस वजह से वो सीट खाली हो गई थी। मंगलौर में फायरिंग प्रकरण में जिला प्रशासन हरिद्वार का बयान भी सामने आ गया है। मंगलौर फायरिंग प्रकरण में जिला प्रशासन हरिद्वार ने बताया कि मंगलौर उपचुनाव को लेकर जो अपडेट था वो सामने आ गया। मंगलौर में किस तरीके से एक फायरिंग हुई है, आप फायरिंग को देखकर यह अंदाजा लगा सकते हैं वहां का माहौल आखिरकार क्या है। बताया कि मंगलौर उपचुनाव के दौरान मतदेय स्थल पर फायरिंग की सूचना पूर्ण रूप से तथ्यहीन है। यह तथ्यहीन कहा जा रहा है जिला प्रशासन द्वारा। एक बजे तक के मतदान की अगर बात करें तो मंगलौर विधानसभा पर उपचुनाव में एक बजे तक चौवालीस दशमलव शून्य फीसदी मतदान हुआ है। वहीं बद्रीनाथ विधानसभा में चौंतीस दशमलव पांच शून्य प्रतिशत मतदान हुआ है। राज्यसभा सांसद महेंद्र भट्ट ने भी वहां मतदान किया है। जो अपडेट्स है, अपडेट्स हम आपको बता रहे हैं। पोखरी ब्राह्मण ताला में अपने गांव के पोलिंग बूथ पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद महेंद्र प्रसाद भट्ट ने मतदान किया है। लेकिन आप समझिए, आठ से दस राउंड फायरिंग हो रही है और प्रशासन कह रहा है किसी भी तरीके की फायरिंग नहीं हुई है। मुसलमानों को जब निशाना बनाया जाता है तो उनके पक्ष में ना प्रशासन खड़ा होता है ना सरकार खड़ी होती है। अभी यही कुछ और मसला होता तो न जाने क्या कुछ हो जाता। मंगलौर सीट पर मतदान के दौरान आठ से दस राउंड फायरिंग हुई है। मामले में एसपी ग्रामीण रुड़की हरिद्वार स्वप्न किशोर का कहना है कि असामाजिक तत्वों द्वारा हमला किए जाने की बात सामने आई है और जानकारी एकत्र की जा रही है। फिलहाल स्थिति सामान्य और शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव हो रहा है। ये बयान प्रशासन का है, ये बयान पुलिस वालों का है। ये साफ तौर पर दर्शाता है किस तरीके की हरकतें की जा रही हैं, कैसे इस पूरे चुनाव को जो है वो घुमाने की कोशिश है। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पर कार्रवाई न करनी पड़े, उनको जेल न भेजना पड़े, इसलिए सब कुछ किया जा रहा है। सहायक मुख्य निर्वाचन अधिकारी मस्तू दास ने बताया कि बद्रीनाथ विधानसभा क्षेत्र में सीमांत क्षेत्रों में पहली बार नौ हाई एल्टीट्यूड पोलिंग स्टेशन स्थापित किए गए, जिनमें सत्रह गांवों के तीन हजार आठ सौ अड़तीस मतदान मतदाता मतदान करेंगे। उसके बाद राज्य बनने के बाद से सामान्य रूप से विधानसभा एवं लोकसभा चुनाव के दौरान शीतकाल में इन क्षेत्रों में स्थानीय मतदाताओं की ओर से प्रवास न किए जाने की स्थिति में उनके ग्रीष्मकालीन प्रवास वाले गांवों में मतदान की व्यवस्था की जा रही है। फिलहाल मारपीट पथराव के बाद शांतिपूर्ण ढंग से मतदान शुरू हुआ है, यह बताया जा रहा है। मंगलौर विधानसभा सीट के लिब्बरहेड़ी के बूथ पर मारपीट और पथराव के बाद अब मतदान शांतिपूर्ण तरीके से हो रहा है, ऐसा बताया जा रहा है। मामले की सूचना मिलते ही हरिद्वार प्रशासन यहां मौके पर पहुंच गया है। मौके पर भारी पुलिस फोर्स भी मौजूद है। बूथ पर तैनात रुड़की सिविल लाइंस प्रभारी निरीक्षक आर के सकलानी का कहना है कि वो लिब्बरहेड़ी बूथ पर मौजूद है। पार्टी कार्यकर्ताओं में लाठी डंडे चले हैं, जिसमें से कुछ लोग बुरी तरह से घायल हुए हैं। उन्हें उपचार के लिए अस्पताल भेज दिया गया है। मौके पर फोर्स भी तैनात कर दी गई है, ऐसी भी जानकारी साफ तौर पर आ रही है। वोट डालने को लेकर दो दल आपस में भिड़े हैं। ये लिब्बरहेड़ी में तिरपन चौवन जो बूथ संख्या है, वहां पर बसपा और भाजपा के कार्यकर्ताओं में लाठी चली है, जिसमें से कुछ कार्यकर्ता घायल हो गए हैं। भारी पुलिस बल मौके पर पहुंचा है, जिसके बाद पुलिस ने सबको खदेड़ा है। सवाल सबसे बड़ा यही है कि मुसलमानों को निशाना जब बनाया जाता है, मुसलमानों को जब मारा जाता है, पीटा जाता है, तो उनके साथ कोई खड़ा होने का नाम नहीं लेता है। प्रशासन भी तरह तरह की बातें करता है, लेकिन जिस तरीके से निशाना बनाया गया, जिस तरीके से चीजें की गई, वो अपने आप में बताने के लिए काफी है। भारी सुरक्षा बल के बीच मंगलौर में चुनाव कराया जा रहा है। सुबह से ही लोगों की भीड़ लगी हुई है। बुजुर्ग मतदाता मतदान करने के बाद वोट दिखाकर खुशी जाहिर कर रहे थे, लेकिन खुशी थोड़ी ही देर तक थी और फिर खुशी कैसे दुख में तब्दील हो गई, ये साफ तौर पर देखने लायक बात थी, क्योंकि वहां पर इस तरीके का उत्पात मचाया गया, वहां पर लोगों को टारगेट किया गया, मारा गया मुसलमानों को भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा, और उन पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। और बाद में फायरिंग की बात भी निकलकर सामने है, लेकिन फायरिंग बात को दरकिनार किया जा रहा है। जांच के बाद कहा जा रहा है कि नहीं, फर्जी बात है, फायरिंग हुई नहीं। आप समझिए किस तरीके की चीजें हो रही हैं। The live TV को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The live TV, सच सबसे आगे।